फ्लोगेज मैं खुशुरू आपका स्वागत करती हूँ खबर आउट में आज हम लोग आपके सामने कैसे डॉक्टर का मामला लेके आए हैं जिसने बहुत ही बड़ी लापरवाही की है बताया जा रहा है कि डिलीवरी के दौरान मां का पेट कारते वक्त उसने एक्चली में बच्चे का गाल जो है वो काट दिया है ना काफी बड़ी लापरवाही तो चलिए हम आपको बताते हैं अखिरकार ये पूरी लीटेस अपडेट किया है पूरी अपडेट जानने के बद आप लोग हमें ये चीज़ बताये कि इस माता-पिता ने जो किया है जो कदम उठाय है उन दॉक्टर्स के खिलाफ वो सही है ये गलत है और इन दॉक्टर के खिलाफ क्या कदम और भी उठाने चाहिए हमें कमेंड बॉक्स में जरूर बताईए चैनल गो जो नौर्मल चीजे हैं जो बीमारी हैं उसके लिए लोग एक्चली में घॉस्पिटल को ज्यादा तर अवयал कर रहे हैं पर प्रेगननेंसी को अवय नहीं कर सकते हैं तो यहां पर और एक महिला जो है वो प्रेगनेंट होने के साथ उसका जो बच्क जो है वो डिलीवर होने जिसके कार्ण नहीं होस्पिटल में एडमिट करवाई गया था पर पेंच जाधा होने के कारण तो महिला को डॉक्टर नीक ये सजाव दिया कि वह सीजरींग करवाए इसिदर वानीए सीजरींग उने के लिए operation theater में भीजा गया operation theater में जब scissoring कर रहे थे तब बच्चा तो पैदा हुआ पर बच्चे को जब मा नहीं देखा तब उसके गाल के उपर एक बहुती बड़ा कट लगा हुआ था जिसकी कारण उनको समझ में नहीं आया और बच्चे जो कि अभी नवजा शिशु अभी अभी पैदा हुआ है उसके गाल पे तीरा टांके जो है वो लगाएगे इसी बीच पे मा को समझ में नहीं आया कि आखिरकार ये सब चीजे कैसे हुए और उस दुरानी जैसे ही उन्होंने अपना दिमाग दुराने के बाद उनको सही सही चीजे जो है वो सामने आखों के सामने आ गए कि जिस दुरान ही वो सिजरिंग कर रहा था डॉक्टर उन्होंने बीना कोई चेक किये बगैर जो नाइफ है वो एक्चुली में पेट के उपर कट लगा दिया जबकि बच्चे का फेज जो है वहां पर काफिजा नजदीक था जिसके कारण बच्चे का गाल जो है वो उसके साथ कट गया और यह सब लापरवाही जो है वो डॉक्टर की है इसके बारे में जानने के बाद वो महिला आपने बच्चे के साथ पुलिस टेशन गई और वहां पर जो है वो डॉक्टर के खिलाफ और वहां के प्रशासन के खिलाफ जो है उन्होंने केस दायर किया वहां के प्रशासन का कहना ये है कि डॉक्टर के उपर इंक्वारी बिठाई जाएगी जो कि उसकी ये काफी बड़ी लापरवाही है जो कि उसने की है अभी आप बताएं कि जो माबब ने किया है वो आपकी नजर में सही है या गलत है और उसी के साथ डॉक्टर्ज जो ऐसा करते हैं उनके खिलाफ क्या सकत कदम लेने चाहिए आपके एकॉर्डिंगली जरूर कीची कमेंट इसी के साथ मैं लेती हुजाज़त बबाई टे के नमस्कार